नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। तेजस एक्सप्रेस में अर्धनंग अवस्था में घूमने वाले gopal mandal अब अपनी सफाई दे रहे हैं और सफाई भी ऐसी कि आप सुनकर चौंक जाएंगे। आपको बताएं कि लगातार विवाद में रहने वाले gopal mandal अब एक और विवाद में फंसते हुए नजर आए, जिसके बाद उनकी तरफ से सफाई दी गई है और ये सफाई सुनकर आप बेहद ही हैरान रह जाएंगे, क्योंकि जो बातें उनकी तरफ से कही गई है वो सबको आश्चर्यचकित कर देगी। आपको बताएं कि gopal mandal पहले भी cm nitish kumar को लेकर और साथ ही साथ कई नेताओं को लेकर विवादित बयान दे चुके हैं। उनकी वजह से कई विवाद भी खड़े हुए हैं, लेकिन इस सब के बीच gopal mandal का इस तरह से अर्धनंग अवस्था में ट्रेन में दिखना लोगों को बेहद चौंकाने वाला था और यही वजह था कि विपक्ष और साथ ही साथ सोशल मीडिया पर gopal mandal की वो तस्वीरें तेजी से वायरल होने लगी। लेकिन इस विवाद के बाद जिस तरह से gopal mandal ने बयान दिया है और क्या कुछ उनका कहना है ये हम आपको बताएंगे, लेकिन जो बयान उनकी तरफ से आया है वो सुनकर आप भी हैरान रह जाइएगा। जेडीयू के विधायक gopal mandal की ट्रेन के अंदर अंडरवियर और गंजी पहनकर घूमने की तस्वीर वायरल होने के बाद विवाद बढ़ गया। अब इस पूरे मामले पर विधायक ने अपनी सफाई दी है। उनका कहना है कि जैसे ही मैं ट्रेन में चढ़ा, थोड़ी दूर जाने पर मेरा पेट खराब हो गया, इसलिए मैं अंडरवेयर और गंजी में घूम रहा था। मैं जो बोलता हूं सच बोलता हूं, झूठ नहीं बोलता हूं। दरअसल इस विवाद की शुरुआत तब हुई जब विधायक patna से नई दिल्ली जा रही राजधानी एक्सप्रेस में यात्रा कर रहे थे। वे चलती ट्रेन में गंजी और अंडरवियर पहनकर टहलते हुए दिखाई दिए। उनकी ये तस्वीर सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही है। उनकी इस हरकत पर सहयात्री ने आपत्ति जताई तो मंडल गाली गलौज पर उतर गए। उन्होंने यात्री को जान से मारने की धमकी भी दे डाली। विधायक पर आरोप है कि उन्होंने यात्रियों के साथ अभद्र व्यवहार किया। जानकारी के अनुसार gopal mandal Patna दिल्ली तेजस एक्सप्रेस से यात्रा कर रहे थे। आरोप है कि ट्रेन के अंदर अंडरवियर और गंजी पहनकर घूमने पर जब यात्री ने उन्हें टोका तो उन्होंने उनके साथ गाली गलौज की और जान से मारने की धमकी भी दी। तो gopal mandal ने अपनी सफाई में कहा है कि जैसे ही वो ट्रेन पर चढ़े उनका पेट खराब हो गया और यही वजह है कि उन्हें इस अवस्था में आनी पड़ी। तो आपको बताएं कि gopal mandal को लेकर पहले भी कई सारे विवाद हो चुके हैं। उन्होंने bihar के डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद को लेकर भी विवादित बयान दिया और जब ये विवाद ज्यादा बढ़ गया तो उनकी तरफ से ये कहा जाता है कि मैं डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद को बेहद प्यार करता हूं। तो इस तरह के विवाद में घिरने वाले gopal mandal एक बार फिर से नए विवाद में घिर गए हैं और जिस तरह से उनकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, लोग उनकी जमकर किरकिरी कर रहे हैं, उनका मजाक बना रहे हैं। ऐसे में gopal mandal का ये बयान सामने आया कि उनका पेट खराब हो गया था और यही वजह थी कि उन्हें अर्धनग्न अवस्था में आना पड़ा। ये बेहद ही चौंकाने वाला है। तो कहीं ना कहीं gopal mandal एक बार फिर से विवाद में घिर चुके हैं। सत्ता पक्ष के लोग हैरान हैं तो वहीं विपक्ष की तरफ से तंज कसे जा रहे हैं कि जेडीयू विधायक की ऐसी हरकत कोई आम बात नहीं, हर दिन कोई ना कोई इस तरह की खबरें ही सामने आती रहती है। ऐसे में जिस तरह से gopal mandal ने अपनी सफाई में बातें कही है, उनकी तरफ से जो बयान सामने आया है वो बेहद ही हैरान करने वाला है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।